जय हिंद दोस्तों, I hope you are fine. Topic चल रहा है फ्रेजल वर्ब। फ्रेजल वर्ब के अंदर अपन ने कौन कौन से कंप्लीट किए? ब्रिंग, ब्रेक, कैरी और कम, ये चार कंप्लीट कर दी है। पीछे कौन सी रही? गेट, टर्न और पुट। आज मैंने आपके लिए लिए है कौन सी? टर्न। टर्न का मतलब क्या होता है? मुड़ना। सिंपल सी बात है, टर्न होना, मुड़ना कहीं से। तो अब सिंपल सी बात है, सात फ्रेजल वर्ब है, चार कंप्लीट हो चुकी है, टर्न चल रही है, तो सर करना क्या है? जैसे पहले वाले को याद किया है वैसे इसको भी याद करना है। तो चलिए सबसे पहले शुरू करते हैं टर्न अवे। टर्न अवे का मतलब क्या है वो सुनो ध्यान से। टर्न अवे का मतलब है वापस भेजना। टर्न अवे का मतलब क्या है? वापस भेजना। कोई चीज आई आपके पास, उसको आप रिटर्न में वापस भेज रहे हो। देखो example, my father dot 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 खाली जगह, रियाज इनविटेशन कार्ड, रिया का इनविटेशन कार्ड आया था घर पे, पापा ने क्या कर लिया होगा? वापस भेज दिया, लेके जाओ इसका, ये इनविटेशन कार्ड लेके जाओ यहाँ से, रिया का इनविटेशन कार्ड यहाँ से लेके जाओ, नहीं चाहिए हमको, मतलब कि वापस क्या कर दिया? रिटर्न भेज दिया, वापस भेज दिया। तो अब यहाँ पर फ्रेजल वर्ब कौन सी आएगी? टर्न अवे। तो अब इसको यूज कैसे करना है वो सुनो। पास्ट टेंस की बात है तो यहाँ पर क्या हो जाएगा भाई? भेज दिया है ना, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? टर्न्ड अवे। क्या हो जाएगा? टर्न्ड अवे। बहुत सिंपल है टाबरो। रिया का इनविटेशन कार्ड चला गया, दिल टूटा होगा बहुत बड़ा, सिंपल सी बात है। आगे टर्न डाउन। टर्न डाउन का मतलब क्या हुआ? इनकार करना, किसी चीज के लिए मना कर देना, मना कर देना, इनकार करना। कैसे एग्जाम्पल समझो। द सुप्रीम कोर्ट खाली जगह द पेटिशन। पेटिशन का मतलब क्या होता है? याचिका। जैसे अभी पटाखों के लिए याचिका लगी थी ना कि भाई पटाखों के ऊपर बैन लगाओ दिल्ली में वगैरह, ऐसा सीन हुआ था। तो भाई याचिका, तो सुप्रीम कोर्ट ने क्या की होगी? याचिका को क्या किया होगा? खारिज किया होगा, इनकार किया होगा, याचिका के लिए इनकार किया होगा कि भाई हम आपकी याचिका को क्या करते हैं? खारिज करते हैं। तो यहां पर क्या आ जाएगा? The supreme court turned down. क्या हो जाएगा? टर्न डाउन। तो यहां पर हो जाएगा टर्न्ड डाउन। बहुत simple, turn down the petition, बहुत सिंपल। थर्ड पे आता हूं मैं, टर्न ऑन। क्या लिखा हुआ है? Turn on. टर्न ऑन का मतलब क्या है? टर्न ऑन का मतलब क्या है? टर्न ऑन का मतलब बेटा जी होता है खोलना, किसी चीज को ओपन करना। आप समझते हैं कैसे, या शुरू करना। Example, please turn on the television. यहां मैंने लिखा हुआ है पहले से, please turn on the television. भाई टेलीविजन शुरू कर लो, टीवी शुरू कर लो। टेप, अब टेप यानी क्या हो गया? टेप यानी क्या हो गया? टेप यानी क्या हो गया? सिंपल सी बात है, नल, कुंडी चालू कर लो ऐसे, कुंडी क्या सॉरी नल, नल चालू करो। या रेडियो, भाई कोई भी चीज चालू करने के लिए आप क्या यूज कर सकते हो? टर्न ऑन करना। क्या करना? टर्न ऑन करना। बहुत सिंपल है। नेक्स्ट पे फिर मैं आता हूं आपके, वो है आपके टर्न ऑफ। क्या है? टर्न ऑफ। तो बहुत सिंपल है, ऑन का मतलब चालू, ऑफ का मतलब बंद करना है। बहुत सिंपल है, आपको ऐसे यूज करना है। देखो एग्जाम्पल, द लाइनमैन, क्या लिखा है? द लाइनमैन खाली जगह, भाई फिल इन द ब्लैंक्स हो गए यहाँ पर। आगे the electricity supply in our area because of heavy rain, कि भाई जो लाइनमैन था उसने हमारे एरिया के अंदर हैवी रेन होने के कारण, मूसलाधार बारिश होने के कारण, तगड़ी बारिश होने के कारण इलेक्ट्रिसिटी का जो सप्लाई था, जो बिजली की जो पूर्ति थी, बिजली की जो आपूर्ति थी, उसको क्या कर दिया इन अवर एरिया, उसने क्या कर दिया, उसको क्या कर दिया होगा बताओ, बंद कर दिया होगा कि भाई इस एरिया में तेज बारिश चल रही है तो यहाँ पर क्या कर देते हैं, जो बिजली की जो पूर्ति हो रही है, आपूर्ति हो रही है, सप्लाई हो रही है, इसको क्या कर लो, टर्न ऑफ कर लो। तो बहुत सिंपल है डियर, यहाँ पर ध्यान देना अगर आपको एक लाइन के ऊपर, द लाइनमैन, अब यहाँ पर the lineman turn off the electricity supply in our area because of heavy rain, तो यहाँ पर पास्ट टेंस में आपको करना है, तो क्या करोगे, टर्न ऑफ, क्या हो जाएगा द लाइनमैन, अब यहाँ पर आप करोगे द लाइनमैन टर्न्ड ऑफ, क्या हो जाएगा, turned off the electricity supply in our area because of heavy rain. बहुत सिंपल, बहुत सिंपल है यार। फ्रेजल वर्ब में सिर्फ एक ही फंडा है, जो फ्रेजल वर्ब है उसका मीनिंग क्या है, उसका अर्थ वो किस किस के लिए उपयोग में ली जाती है, वो दिमाग में अगर चिपक गया तो जब एग्जाम में सवाल आएगा तो आपके बेधड़क वो सवाल बहुत ही इजी वे में होने वाला है, बिल्कुल घबराने की जरूरत नहीं है। टर्न अप पे आ गया हूं मैं। टर्न अप का मतलब क्या है, आना या फिर आवाज का बढ़ना। एग्जाम्पल समझते हैं। रिया प्रॉमिस्ड, रिया ने क्या किया, वादा किया। Riya promised to come back, ओहो, Riya promised to come back but, अब लेने यहां पर क्या लिखा है, देखो यहां पर क्या हो जाएगा, बट शी डिडंट। अब बताओ, आप बताओ क्या किया होगा, लड़की है। Riya promise to come back, Riya ने वादा किया था कि वापस आएगी, कम बैक करेगी, वापस आएगी, but she did not, but she, but she did not, क्या हो जाएगा, बट शी डिड नॉट। अब क्या होगा, वो नहीं आई होगी, सीधी सी बात है, बट शी डिडंट। अब यहां पर ये भी बोल सकते हैं but she didn't, but she did not turn up, क्या हो जाएगा, but she did not turn up. यहाँ रिया से एक भाई देख लो, आई नहीं, वादा किया कि भाई वादा किया था आएगी, लेकिन आई नहीं, तो देख लो दिल टूट जाता है, सीधी सी बात है। लोग कांटों से बचकर चलते हैं, लोग कांटों से बचकर चलते हैं, हमने फूलों से जख्म खाए हैं, हमने फूलों से जख्म खाए हैं। तुम गैरों की बात करते हो, तुम गैरों की बात करते हो, हमने अपनों से धोखे खाए हैं। तो अब चलो आगे देखते हैं ध्यान से। तो ये रिया वाला सीन कंप्लीट हो गया। टर्न अप का मतलब क्या होता है, आना, ठीक है। तो रिया ने वादा किया लेकिन वो आई नहीं। Riya promised to come back but she didn't turn up, simple. अब यहां पर आओ यार, टर्न आउट। टर्न आउट का मतलब क्या है? टर्न आउट का मतलब आप बहुत सारे होते हैं, किसी चीज का सिद्ध होना, किसी चीज का उत्पन्न करना, उत्पादन करना, ये सारी चीजें किसमें आएगी, इसमें आएगी, ठीक है। तो अब example, the factory, the factory fill in the blanks 2500 bikes in a month. अब बताओ फैक्ट्री क्या करती होगी, एक महीने में 2500 बाइक क्या करती होगी, बनाती होगी। तो यहां पर क्या हो जाएगा, द फैक्ट्री turned out, या फिर देखो यहाँ पर आप दो दूसरा टेंस भी यूज कर सकते हो, मतलब पहला टेंस भी यूज कर सकते हो। कैसे, द फैक्ट्री सिंगुलर है तो आप यहाँ पर ऐसे भी लिख सकते हो, द फैक्ट्री टर्न्स आउट, क्या लिख सकते हो, turns out twenty twenty five hundred bikes in a month, कि ये जो फैक्ट्री है ये 2500 बाइक्स एक महीने के अंदर उत्पादन करती है। या फिर आप ऐसे ही बोल सकते हो कि फैक्ट्री, कि ये जो फैक्ट्री है एक महीने में इसने 2500 बाइक्स क्या की, बनाई या फिर उत्पादित की, ऐसे। तो दोनों आपके सही होंगे। यहाँ पर यूं नहीं कि सर ये वाला सही है, ये दोनों सही है, सिंपल सी बात है। Next turn to, turn to का मतलब डियर होता है ध्यान देना। क्या होता है, ध्यान देना, किसी चीज के ऊपर ध्यान देना, किसी बच्चे के ऊपर ध्यान देना, किसी काम के ऊपर ध्यान देना। एग्जाम्पल समझते हैं, देखना। <coughs> After completing my editing task, कि मेरा जो एडिटिंग का टास्क था, जो भी यूट्यूब से रिलेटेड, दूसरे कामों से रिलेटेड, जो भी एडिटिंग का काम था, जो भी फोटो वगैरह का, तो after completing my editing task, मेरा एडिटिंग टास्क कंप्लीट करने के बाद आई, आई, अब यहां पर खाली जगह बेटा जी, खाली जगह मारकर कहां गया हमारा, ये रहा आई। अब बताओ यहां पर क्या हो जाएगा बेटा जी, आई माय न्यू लेक्चर। भाई जैसे ही मेरा एडिटिंग का काम कंप्लीट हुआ, after completing my editing task, मेरा एडिटिंग का टास्क कंप्लीट करने के बाद आई टर्न टू, क्या हो जाएगा, I turn to, I turn to my new lecture, मैं अपने नए लेक्चर पे ध्यान देता हूं। या फिर I turn to, I turn to my son, मैं अपने बच्चे पर ध्यान देता हूं। तो इस प्रकार से ध्यान देने के लिए आप किसका यूज करोगे, टर्न टू का। बहुत सिंपल है, लोड नहीं लेना है। नेक्स्ट पे आता हूं बच्चा लोग, turn about, turn about, turn about का मतलब क्या है, जैसे मान लो मैं ऐसे था, टर्न अबाउट एकदम घूमने का, एकदम विपरीत घूमो, जो आपकी दिशा है उससे आप क्या करो, चेंज करो, विपरीत एकदम अपोजिट घूमो उससे। तो एग्जाम्पल समझते हैं। व्हेन ही, जब उसने, when he dot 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 he saw that some girls were following him, जब वो, जब वो विपरीत मुड़ा, जब वो विपरीत मुड़ा मतलब क्या हो जाएगा, when he, when he turned about, क्या हो जाएगा, when he turned about he saw that some girls were following him. जब वो मुड़ा, जब ऐसे विपरीत मुड़ा तो उसको पता चला कुछ लड़कियां उसका पीछा कर रही थी, उसे फॉलो कर रही थी। Next turn against, turn against, ये बहुत सिंपल है यार। अगेंस्ट का मतलब ही क्या है कि भाई तू मेरे अगेंस्ट में नहीं बोल सकता, विरुद्ध में, तो बहुत सिंपल है। ये तो एग्जाम में आ गया तो जैसे हलवा है, बाकी इससे लगभग चांसेस ये मान लो आप ten percent twenty percent chances है, इसके बहुत चांसेस कम होते हैं एग्जाम में आने के टर्न से रिलेटेड, ठीक है। इसके पहले जो मैंने चार करवाई है, ब्रिंग, ब्रेक, कैरी और अपने ये कम, वो चार ज्यादा इंपॉर्टेंट है। फिर एक आप एक और ले सकते हो, वो है गेट, ठीक है। अब यहाँ क्या लिखा हुआ, आई कैन नॉट या फिर I can't dot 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 my friends, कि भाई मैं अपने दोस्तों के विरुद्ध नहीं जा सकता हूं, मैं अपने दोस्तों के विरुद्ध नहीं जा सकता हूं। तो क्या हो जाएगा, I can't, I can't turn against, I can't turn against my friends, मैं अपने मित्रों के खिलाफ, मैं अपने मित्रों के विद्रोह में या फिर उनके खिलाफ या उनके अपोजिट में नहीं जा सकता हूं, मैं उनका विरोध नहीं कर सकता हूं, सिंपल सी बात है। तो अब बताओ, इस प्रकार से अपन ने कंप्लीट किया। और जैसे एक और होती है टर्न असाइड। टर्न असाइड का मतलब क्या होता है, अपने पथ से विचलित हो जाना, अपने पथ से विचलित हो जाना। जैसे कि मान लो you should not turn aside from your main goal, कि जो आपका मेन टारगेट है उससे आपको क्या विचलित नहीं होना चाहिए। तो इस प्रकार से हमने कंप्लीट किया आज कौन सी टर्न वाली फ्रेजल वर्ब। अब मैं आपको बच्चों दो सवाल दे रहा हूं जो कि आपको कमेंट सेक्शन में करके बताना है। कमेंट सेक्शन में आप इनके आंसर बताना। इनका आंसर जैसे मान लो ये पहला स्टार है, ये फर्स्ट स्टार, ठीक है, और ये सेकंड स्टार। तो फर्स्ट का आंसर क्या है आपको मुझे बताना है, सेकंड का आंसर क्या है आपको मुझे बताना है कमेंट सेक्शन में। और अगर आपको कोई डाउट है तो मुझे जरूर बताना। सवाल क्या है, she did not, she didn't dot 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 for class today. वो आज की क्लास के लिए डिड आया, देखो ध्यान से, शी डिडंट खाली जगह फॉर क्लास टुडे। अब यहाँ टर्न ऑन आएगा कि टर्न अप आएगा, आपको तय करना है। अपन टर्न अप पहले ही पढ़ चुके हैं। टर्न अप, टर्न अप का मतलब क्या होता है, आना, ठीक है। तो अब आप इसमें देख लेना इसमें क्या आने वाला है बच्चा लोग, कि भाई टर्न अप आने वाला है या टर्न ऑन आने वाला है, आप चेक कर लेना। दूसरा सवाल है, they offered her the job, उन्होंने उसे जॉब ऑफर की, उसे यहां पर कौन है, लड़की है। They offered her the job, उन्होंने उसे जॉब ऑफर की, बट सी, लेकिन उसने, but she dot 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 it dot dot dot. अब यहां पर क्या आ जाएगा, टर्न टू आएगा कि टर्न डाउन। देखो टर्न डाउन, ध्यान से समझना वापस, टर्न टू, हाँ टर्न टू कहां पर हो गया, ध्यान देना। दूसरा क्या था, टर्न डाउन, यानी क्या हो गया, इनकार करना, मना करना। तो अब आप सोचना इसमें क्या आने वाला है। यहाँ पर डीड है, ये भी ध्यान देना, वर्ब की सेकंड फॉर्म, देखो पास्ट टेंस है, तो यहाँ पर क्या आएगा ये आपको ध्यान देना है, ठीक है। तो they offered her the job but she turn to या टर्न डाउन, ये आपको तय करना है। अब हम मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। अगर कोई डाउट है तो मुझे आप कमेंट में जरूर बताना। तब तक के लिए पढ़ते रहिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। अर्धवार्षिक की टाइमिंग डेट्स आ गई है, आठ से लगा के बीस दिसंबर तक एग्जाम है। तो अब <laughs> मजाक मस्ती, मजाक मस्ती में रहिए, लेकिन पढ़ाई शुरू करिए, जान लगा दो एकदम शानदार जान लगा दो, ठीक है। अब हम मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए पढ़ते रहिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। जय हिंद, वंदे मातरम, जय महादेव।